Income Tax Department की तरफ से एक बड़ी खबर आई है Tax Audit Retour File करने की डेट को जो 30 सेक्टेमबर 2022 थी उसे बढ़ातर अब 7 अप्टूबर 2022 कर दिरा गयरा है मतलब की CA Professionals वो थोड़ी राहत मिली है 7 दिन P.A.R की डेट बढ़ा दी गई है इसके साथ ही इस पिछले हफ़ते में कुछ और भी चेंजिस आए है 1 अप्टूबर 2022 के जो Finance Act 2022 के द्वारा बडलाब किये गए उसके अनुसार अब GST के अंतरगर Input Tax Credit क्लेम करने की डेट 30 सेक्टेमबर के बजाए अब 30 नवंबर हो गई है तो इसके साथ साथ ही DIR3 KYC की देट में भी MCA ने बदलाब किया DIR3 KYC और DIR3 KYC वैट दोनों ही और उसकी डेट में बदलाब कर दिया गया आगे डारेक्टर की वैजिकेशन करने के लिए 15 दिन का समय और दे दिया है Ministry of Corporate Affairs में तो यह कुछ बदला पिछले हफ्ते में चलते आए लेकिन रात जो बड़ी ख़बर निकल कर आई वो यही Twitter के माध्यम से Income Tax Department में सुचित किया कि साथ दे और पढ़ा दिये गए हैं Tax Audit Recault को फाइल करने दिये लिए यह एक बड़ी का अफ्वी ख़बर यही बुटिति के साथ ही और भी बहुत सारी ख़बरें जीनुपर हमारे घजर बनी नहींदी आप हमारे साथ पने नहींदी अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं कि अगर को सब्सक्राइब कर लीती है क्योंकि CA, students और CA members से जो सभी खबरे आपको अपने इसी चैनल तरह इंडियन पल्स पर मिल ले वादी थैंक्यू झाल झाल थेपको अपने इसी चैनल नहीं हो कर दो दो स्क्केश ठाय। झाल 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 झाल